हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो का टॉपिक है हिमाचल प्रदेश मेजर रिवर्स। तो हिमाचल प्रदेश की जो जो मेजर रिवर्स हैं हम उसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बारे में पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दूंगा, उसके बाद हम क्वेश्चन एंड आंसर्स पे जाएंगे ताकि वो एक तरीके से आपका रिवीजन हो जाए। तो बेसिकली हम ये जो आप अभी देख रहे हैं ये है आपका हिमाचल का मैप। अब आपके हिमाचल में कितनी रिवर्स हैं टोटल? आपकी हिमाचल में पांच रिवर्स हैं। कौन कौन सी है वो? वो पांच रिवर्स हैं आपकी। सबसे पहले आती है सतलुज, फिर है आपकी चेनाब, रावी, ब्यास और आपकी आती है एक जो इधर से जो सिरमौर से होकर के यूपी में एंटर कर जाती है, यहाँ पर है आपकी यमुना। तो आपकी पांच रिवर्स हो जाती हैं। तो अगर ऊपर से देखा जाए तो चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज और यमुना। आप उसे याद कर सकते हैं C R B S Y के निमोनिक से, ठीक है। तो अब हम देखेंगे इसकी डिटेल्स। तो पहले आती है हमारी चेनाब रिवर। अब चेनाब रिवर जो है ये दो अलग-अलग मेजर रिवर्स का संगम होने के बाद बनती है। तो आपकी एक जो रिवर है वो है भागा और एक है चंद्रा। अब जो भागा रिवर है ये आपका सूरजताल से इसका ओरिजिन होता है, वहीं चंद्रा रिवर का आपका होता है चंद्रताल से। ये दोनों जब आपस में मिलती हैं तांडी में, ये तांडी एक जगह है, ये जब मिलती है यहाँ पर इन, इसका ओरिजिन होता है जिसका नाम है चेनाब। फिर ये जिन जिन शहरों से होकर के जाती है, जो जो टाउन है मेजर ये, और जो जो ट्रिब्यूटरीज हैं जैसे सेचर नाला है, संसारी नाला है, मेयार नाला है, तो ये सारे जो आपके ट्रिब्यूटरीज हैं चेनाब की, ये मैप में आप ये देख सकते हैं, ये डायग्राम में आप ये देख सकते हैं। अब ये कौन कौन से स्टेट से होकर के जा रही है? एक ये लाहौल एंड स्पीति में होती है जहाँ से इसका ओरिजिन है, क्योंकि ये जो सूरजताल और चंद्रताल है ये आपका लाहौल एंड स्पीति में पड़ता है। उसके बाद ये जब पास होती है तो ये चंबा में एंटर कर जाती है और उसके बाद ये पाकिस्तान में चले जाती है। तो अब हम आगे देखेंगे, वैदिक नाम जो है इसका अस्किनी है, क्योंकि ये एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं, इसका वैदिक नाम, संस्कृत नाम, ग्रीक नेम। तो ये आप तीनों नाम यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपको याद कर रखने पड़ेंगे। संस्कृत नाम इसका चंद्रभागा है और ग्रीक नेम इसका सीनीस है।
इसका ओरिजिन कहाँ से होता है? Confluence of Chandra and Bhaga. जैसा मैंने आपको बताया कि चंद्रा आती है एक रिवर, एक भागा आती है, सॉरी भागा ऊपर है और चंद्रा नीचे है। ये जहाँ पर मिलती है तांडी में, यहाँ से ये आपकी चेनाब बन जाती है। ठीक है, इसकी टोटल लेंथ जो है वो है 1200 किलोमीटर की। ये टोटल लेंथ चेनाब की है, बट जो हिमाचल प्रदेश के अंदर इसकी जो लेंथ है वो कितनी है? वो एक सौ, सिर्फ 112 किलोमीटर है। ठीक है, और इसका जो टोटल एरिया है वो है 61,000 स्क्वायर किलोमीटर। जैसा मैंने आपको बताया कि चेनाब पहले हिमाचल में होती है, हिमाचल से ये फॉर्म होती है, हिमाचल से फॉर्म होकर के ये कश्मीर चली जाती है। ये कश्मीर से आगे जब जाती है तो ये पाकिस्तान में इंदुस रिवर सिस्टम में मर्ज हो जाती है। तो ये हिमाचल से ओरिजिन होकर के कश्मीर और कश्मीर से पाकिस्तान वाले रूट पे निकल जाती है। फिर देखते हैं इसकी टोटल एरिया हमने देख लिया 61,000 स्क्वायर किलोमीटर। अब इसका एक होता है कैचमेंट एरिया जो कि एचपी में कितना है, वो है 7,500 स्क्वायर किलोमीटर। इसके जो आसपास में जो सिटीज़ हैं, जो मे, मेजर सिटीज़ होते हैं, जो इस जैसे अब आपने देखा होगा कि जो मेजर सिटीज़ हैं वो हमेशा किसी ना किसी बड़ी रिवर के साइड में या लेफ्ट हैंड साइड में या राइट हैंड साइड में सेटल्ड होते हैं। उनका सेटलमेंट रिवर के लेफ्ट या राइट हैंड साइड में होता है। तो इसमें आप देख सकते हैं उदयपुर, किल्लर, दोदा, रामबन, तांडी, ये जितने मेजर सिटीज़ हैं ये आपके रिवर के लेफ्ट या राइट साइड में आपके सिचुएटेड हैं। अब बात करते हैं इसके ट्रिब्यूटरीज की। तो ये जो भागा रिवर है इसका ओरिजिन जो है वो है लाहौल वैली में, और जो चंद्रा रिवर है इसका ओरिजिन है चंद्रा ग्लेशियर से। इसको गारा वैली भी बोला जाता है लाहौल वैली को, और जो चंद्रा ग्लेशियर जहाँ पर है उसको बोला जाता है रंगोली वैली। और जो यहाँ पर सेटलमेंट है उसका नाम है Koksar village. It flows in two districts, Lahaul and Spiti और चंबा। ये मैंने आपको दिखा दिया था कि पहले ये लाहौल एंड स्पीति में जहाँ से ये ओरिजिनेट हो रही है और उसके बाद ये चंबा में एंटर करती है, फिर ये चली जाती है जम्मू एंड कश्मीर और फिर वहाँ से पाकिस्तान। आगे देखते हैं, ये कुछ फैक्ट्स हैं चेनाब रिवर के। पहला फैक्ट कि ये सबसे नॉर्दर्न मोस्ट रिवर है, किसकी? एचपी की। अगर हम एचपी को ऐसे माने तो ये सबसे नॉर्दर्न मोस्ट, मतलब ये नॉर्थ में आपकी सबसे ऊपर, सबसे पहले नाम आएगा चेनाब का, उसके बाद रावी का, फिर ब्यास का, फिर सतलुज और फिर यमुना। ये इसी सीक्वेंस में मैंने आपको बताया कि चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज और यमुना के सीक्वेंस में ये रहेगा फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ। और इसका एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट जो है वो इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम जो है ये चेनाब रिवर सबसे बड़ी है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है तो आपका आंसर होगा सतलुज। बट अगर ये पूछा जाएगा सबसे बड़ी इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम, मतलब सबसे ज़्यादा पानी किस में है, तो वो है आपका चेनाब में। ठीक है, और एक क्वेश्चन और बन जाता है कि गोल्ड कौन सी रिवर में मिलता है, हिमाचल की कौन सी नदी में गोल्ड मिलता है, तो वो है आपका चेनाब रिवर। तो आपका गोल्ड भी यहाँ पर मिलता है, ये क्वेश्चन आपका बन जाता है यहाँ से। और चेनाब रिवर जो वैली फॉर्म करता है, जो वैली चेनाब रिवर के थ्रू फॉर्म हुई है, उसको बोलते हैं पट्टन वैली। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं, ये आप याद रखिएगा। आप वैसे आप एक बार पढ़ लेंगे तो आपको याद ही रहेगा, but still revision is important. चलिए नेक्स्ट रिवर देखते हैं, river Ravi. Ravi river rises from Bara Bhangar. अब ये जो है बराभंगार जो है ये बनता है आपका भादल ग्लेशियर से और तंदगिरी ग्लेशियर से। रिवर रावी के राइट हैंड साइड में चंबा डिस्ट्रिक्ट पड़ता है। ये क्वेश्चन कभी-कभी आ जाता है। Chamba town is situated on the right bank of the river Ravi. The Ravi flows by the foot of Dalhousie hills. अब डलहौजी के जो पहाड़ हैं उनके नीचे से बहती हुई रिवर रावी निकलती है और through the famous Chamba valley. The river first flows westward through separating the Pir Panjal from Dhauladhar. अब ये पीर पंजल जो हमारी श्रृंखला है पहाड़ों की, पीर पंजल और धौलाधार रेंज को डिवाइड करती है। कई बार ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि पीर पंजल और धौलाधार को कौन सी रिवर डिवाइड करती है, तो वो करती है रिवर रावी। इसके कुछ और फैक्ट्स देखते हैं। अब देखते हैं इसकी लेंथ। रिवर रावी की जो टोटल लेंथ है वो है 720 किलोमीटर्स और जो हिमाचल में पड़ती है, सिर्फ हिमाचल के अंदर रहती है, वो है 158। इसका कैचमेंट एरिया है 14,442 स्क्वायर किलोमीटर और हिमाचल में पड़ता है 5,451 स्क्वायर किलोमीटर। इसका संस्कृत नेम क्या है? ईरावती। वैदिक नेम है पुरुषानी और ग्रीक नेम है इसका हाइड्रेट्स या हाइड्रेस्टर। तो ये छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जो कभी-कभी एग्जाम में कॉमनली पूछ लिए जाते हैं, तो ये रिवर रावी के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है river Beas. Beas river originate from Rohtang pass. अब रोहतांग पास आपका जो है ये मनाली लेह हाईवे जाते हुए बीच में पड़ता है। और इससे पहले पड़ता है आपका वशिष्ठ, जहाँ पर आपका गर्म गर्म पानी का स्रोत स्रोता भी है, hot water spring. After Himalayas this river flows through the field of Punjab and Pakistan. ये हिमाचल प्रदेश से निकल के पंजाब और पंजाब से फिर पाकिस्तान में एंटर हो जाती है, जहाँ ये इंदुस से मिल जाती है। उसके बाद ये अरेबियन सी में फॉल हो जाती है। इसके जो सोर्सेज हैं वो हैं ब्यास ऋषि और ब्यास कुंड। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि ये ब्यास कुंड और ब्यास ऋषि जो हैं, ये इन दोनों से मिलकर के ये आपकी ब्यास नदी बनती है। Both the sources of river meet at Palachan village. तो ये जो विलेज पड़ेगा यहाँ पर, ये पालाचान विलेज पड़ेगा। The cities that lies besides the river Beas are Manali, Naggar, Katrain, Ryosan, Kullu, Pandoh, Mandi, Sujanpur. ये इंपॉर्टेंट विलेजेस हैं जो इस नदी के राइट साइड या लेफ्ट साइड में पड़ते हैं। The river Beas embraces the river Sutlej at Harike Pattan. अब ये जो आपका रिवर ब्यास है, रिवर ब्यास आपकी मिल जाती है सतलुज नदी में, मतलब ये ब्यास है, फिर सतलुज आ रही है, सतलुज नदी में ये मिल जाएगी और फिर सतलुज आगे जाके फॉल होती है। तो ये फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट में मिल जाती है जो कि पंजाब में पड़ता है, बिफोर गोइंग टू पाकिस्तान। इसके कुछ और मेजर पॉइंट्स हैं, उन्हें भी देख लेते हैं। इसकी लेंथ, अब आपकी इसकी लेंथ जो है वो है फोर टोटल 470 किलोमीटर्स की, और हिमाचल में जो पड़ती है वो है 256 किलोमीटर्स। कैचमेंट एरिया इसका है two twenty thousand three hundred three square kilometre, Himachal में पड़ जाता है इसका 12,000 स्क्वायर किलोमीटर। संस्कृत में ब्यास का नाम है विपासा, वैदिक नेम इसका है अर्जिकिया और ग्रीक नाम है इसका हैपिसिस। तो ये सारे points exam point of view से इम्पॉर्टेंट है, तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखिए और इनसे आपको डेफिनेटली मार्क्स स्कोर करने में फ़ायदा होगा। नेक्स्ट है हमारी रिवर सतलुज। अब रिवर सतलुज जो है ये हमारी बाकी सारी नदियों में से सबसे बड़ी, सबसे लंबी है, तो इसको देख लेते हैं। इसका ओरिजिनेशन जो होता है वो होता है आपका तिब्बत से। तिब्बत में कहाँ से होता है? राकस ताल है मानसरोवर में, वहाँ से होता है। हिमाचल में एंटर करती है शिपकिला में। शिपकिला में एंटर करने के बाद इसमें काफ़ी सारी जो छोटी छोटी ट्रिब्यूटरीज हैं, जैसे तैती हो गया, बसपा हो गया और स्पीति रिवर हो गई, ये सारी इसमें एडअप होती चली जाती हैं और ये आगे चली जाती हैं। इसका, इसके ऊपर एक बहुत बड़ा डैम भी है जो कि भाखड़ा नंगल डैम है, आपको पता ही होगा। तो ये आपकी तिब्बत से आती है, एंटर करती है किन्नौर में, उसके बाद ये शिमला में, फिर बिलासपुर में और उसके बाद ये बाहर पंजाब में निकल जाती है। Sutlej river originate from southern slopes of the Kailash mountain. जैसा मैंने बताया आपको, ये कैलाश माउंटेन के साउदर्न साइड में है, जो कि तिब्बत का एरिया पड़ जाता है, जिसे बोलते हैं Mansarovar lake. It enters Himachal at Shipki. ये शिपकी में एंटर करती है और फ्लो कहाँ से करती है, जैसा मैंने बताया आपको, किन्नौर, शिमला, कुल्लू, सोलन, मंडी, बिलासपुर, ये इतने सारे स्टेट से होकर के जाती है। It leaves Himachal Pradesh to enter the plains of Punjab at Bhakra. अब आपका भाखड़ा नंगल डैम जो है बिलासपुर में जो पड़ता है, उसके बाद ही सीधा पंजाब में चली जाती है और पंजाब से निकल करके फिर ये जाती है पाकिस्तान में, जहाँ ये इंदुस नदी से मिल जाती है। ह्यूमन सेटलमेंट जो है बैंक के जो, जो सतलुज बैंक, सतलुज रिवर के जो बैंक में है वो है नामगिया, कल्पा, रामपुर, ततापानी, सुनी और बिलासपुर। ये सारे इसके लेफ्ट हैंड साइड में या राइट हैंड साइड में ये सारे ह्यूमन सेटलमेंट्स मिलते हैं। जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था, Sutlej river is longest river of Himachal Pradesh and having largest catchment area in Himachal. चलिए वो भी देख लेते हैं। तो सतलुज का लार्जेस्ट जो लेंथ है इसकी टोटल वो है इसकी 1448 किलोमीटर्स और हिमाचल में इसका एरिया पड़ता है, जो लेंथ पड़ती है वो है 320 किलोमीटर्स। कैचमेंट एरिया इसका पड़ता है 50,140 स्क्वायर किलोमीटर और हिमाचल में इसका 20,000 स्क्वायर किलोमीटर। संस्कृत का नाम है इसका शतुद्रु और वैदिक नाम है इसका शतुद्री। ग्रीक नेम इसका आ जाता है हिसीड्रास या जारोड्रास। ये तीनों में आपको मिल जाएंगे, मतलब जितनी नदियां हैं सी, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज और यमुना, उन सब में आपको उसके Sanskrit name, Vedic name, Greek name, ये तीनों तो आपको रट लेने चाहिए क्योंकि ये पूछे ही जाते हैं। कैचमेंट एरिया और ये थोड़ा सा आइडिया आपको हो तो आपको लॉन्गेस्ट और शॉर्टेस्ट का पता लग जाता है, बट ये तीन जो चीज़ें हैं संस्कृत नेम, वैदिक नेम और ग्रीक नेम, ये आपको 100% रट लेने चाहिए क्योंकि ये पूछे ही जाते हैं। हमारी आखिरी नदी है यमुना। यमुना जो है वो आपकी यमुनोत्री से इसका आगमन होता है, जो कि उत्तराखंड में पड़ता है, और ये कालीनद पर्वत से निकलती हुई कालसी में एंटर करती है। फिर ये हिमाचल में होती हुई यूपी में और फिर यूपी से ये गंगा में मर्ज हो जाती है। ये गंगा की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है और हिमाचल में सबसे छोटी नदी, मतलब सबसे छोटा एरिया इसका आता है, जो कि इसका अप्रॉक्स 2000 किलोमीटर का है। तो एक तो ये शॉर्टेस्ट रिवर है जैसे मैंने आपको बताया, और ये लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है गंगा की।
फिर इसका रिलेशन जो हमें बताया गया है वो सन गॉड से है और कालीनद पर्वत से। राइजेस फ्रॉम यमुनोत्री जो कि उत्तराखंड में है, उत्तरांचल भी बोला जाता है उत्तराखंड को। और ये यमुना जो है ये ईस्टर्न मोस्ट रिवर है और हिमाचल प्रदेश की, मतलब कि ये ऊपर से चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज और फिर यमुना, तो ये ईस्टर्न मोस्ट रिवर आपकी बन जाती है। ये यमुना रिवर जो है ये हिमाचल से बाहर कहाँ निकलती है? ताजेवाला में। ये पांवटा साहिब में एंटर कर जाती है हिमाचल प्रदेश में। रिवर यमुना के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इसकी टोटल लेंथ है 2525 किलोमीटर, जो कि हिमाचल में सिर्फ ये 22 किलोमीटर की होती है। हिमाचल में जब ये एंटर करती है और एग्जिट करती है तो इस तरफ इसका जो एरिया है वो 22 किलोमीटर का है। इसका कैचमेंट एरिया है three lakh sixty six thousand two hundred twenty और हिमाचल में इसका जो कैचमेंट एरिया आता है वो 2320 स्क्वायर किलोमीटर का है। संस्कृत नेम इसका यमुना है, वैदिक नेम इसका कालिंदी और ग्रीक नेम जो है इसका लोमीज है। तो ये तीन इसके पॉइंट आपके इंपॉर्टेंट है याद रखने के लिए। तो अभी तक हमने सारी रिवर जो है, मेन रिवर जो है हिमाचल की, वो कवर कर ली है। चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज और यमुना, ये इसकी इम्पोर्टेंट है। और नेक्स्ट उसमें हम इनकी ट्रिब्यूटरीज, जो इम्पोर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है, उनको देखेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब करना ना भूलें और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और शेयर करें। Thank you, catch you in the next video.